ये आज की नहीं, कल की तैयारी है, क्योंकि कल है ज्येष्ठ पूर्णिमा, जो साल में एक बार आती है और कल ये आ रही है। कल शुक्रवार भी है और पूर्णिमा भी, इसीलिए कल के दिन को छोड़ना नहीं है, इसका पूरा लाभ लेना है। और तैयारी मैं करवा ही रही हूँ, वो भी एडवांस में। आज आपको पूर्णिमा पर हनुमान जी को प्रसन्न करने के उपाय बताऊंगी, जिससे तरक्की होगी, पैसा आएगा, बीमारी भागेगी और डर खत्म होगा। कल शुक्रवार है तो आज ही आपको लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने वाला उपाय भी बता दूंगी, कल जरूर कर लीजिएगा। और कल आपको पूर्णिमा पर जपने वाला अचूक मंत्र भी बताऊंगी, मंत्र जपने का तरीका भी बताया जाएगा। आगे बढ़ने से पहले आज का पहला महा उपाय क्या है ये झटपट से जान लेते हैं। सवाल क्या है जरा ध्यान से सुनिएगा। क्या आपको जीवन के कष्ट खत्म करने हैं? अगर कोई भी सुपारी लेकर भगवान गणेश को अपने घर में स्थापित कर कर सुपारी उनके सामने रखें तो भाग्य, शक्ति, सेहत और शांति की प्राप्ति होती है। गणेश सुपारी जीवन के सारे कष्टों का अंत करती है। आप सोच रहे होंगे आज गुरुवार के दिन हनुमान जी एकदम कहां से आ गए। उनकी जानकारी तो मैं मंगलवार को देती हूँ। दरअसल कल जो ज्येष्ठ पूर्णिमा है उस दिन हनुमान जी के कुछ विशेष उपाय जरूर करने चाहिए। आपको हनुमान जी के कौन से उपाय कल ज्येष्ठ पूर्णिमा पर करने हैं वो आज ही जान लीजिए। ज्येष्ठ का महीना बजरंग बली को बहुत प्रिय है। इसकी पूर्णिमा पर आप कुछ उपाय करके अपने संकटों को मिटा सकते हैं, हनुमान जी को प्रसन्न कर सकते हैं। आपको कल हनुमान जी को क्या करना है, सिंदूर का चोला चढ़ाना है, ये काम तो जरूर करना है। कल आपको हनुमान चालीसा का पाठ, हनुमान अष्टक का या बजरंग बाण का 11, 21, 51 या 108 पार करने हैं और पाठ पूरे होने के बाद अपनी मनोकामना पूरी करने के लिए प्रार्थना भी करनी है। हनुमान जी को ध्वजा यानी कि झंडा भी बहुत पसंद है, इसलिए कल आप एक काम करें, एक केसरिया या लाल वस्त्र में श्री राम लिखकर संभव हो तो कम से कम 9 गांठ वाले बांस में झंडा लगाकर हनुमान मंदिर पर चढ़ाइए। हनुमान जी को खीर भी बहुत पसंद है और कल आपको पूर्णिमा के मौके पर मंदिर में मेवे वाली खीर बनाकर भोग लगाना है और जरूरतमंदों में बांट देनी है। कई बार क्या होता है कि आपके काम में बहुत बाधा आती है, इसके लिए आपको कल कुछ खास उपाय करने हैं। कल पूर्णिमा पर आपको 32 बट के पत्ते लेकर केसर का या सिंदूर से श्री राम लिखकर उनकी माला बनाकर हनुमान जी को पहनानी है।
अब कल एक और उपाय सुन लीजिए। लंबे समय से कोई काम लटका हो तो पांच मीठे पान के पत्ते आप उन पर अर्पित करें, आपका काम बनेगा। कल आपको अगर डर लगता है तो ये उपाय कीजिए। हनुमान जी हमेशा मदद करते हैं, इसीलिए अपने बुरे सपनों से पीछा छुड़ाने के लिए, अगर डर लगता है तो पीछा छुड़ाने के लिए 108 लौंग की माला बनाकर हनुमान जी को अर्पित करें, आपको बुरे सपने आने बंद हो जाएंगे। अब आज का दूसरा महा उपाय क्या है ये जान लेते हैं। क्या कर्ज बहुत बढ़ गया है, उससे मुक्ति ही नहीं मिल रही है? ऐसे में ट्यूसडे को आटे की 21 पूड़ियां बनाइए। हर पूड़ी पर थोड़ा सा गुड़ रखें, फिर मंदिर जाकर इन्हें हनुमान जी को चढ़ा दें। इनमें से दो पूड़ियां घर वापस ले आएं। सब फैमिली मेंबर्स ये प्रसाद के रूप में बांटें। बाकी पूड़ियां किसी गरीब को दान कर दें। ऐसा फाइव ट्यूसडेज करें, आपको कोई ना कोई सोल्यूशन मिलेगा। मैं आपसे मंत्रों की बात भी करना चाहती हूँ। एक मंत्र है जिसे कल जपना ही होगा, जरूर करना है। ये हनुमान जी का मंत्र है। ये मंत्र क्या है और इसका जाप कैसे करना है, इसका जाप कल पूर्णिमा पर करने से क्या होगा, ये सारी बात आपसे करेंगे। ये सब मैं बताने जा रही हूँ, अब ध्यान से सुन लीजिए। सबसे पहले तो मंत्र नोट कीजिए। बहुत आसान मंत्र है, फिर भी बेहद आराम से बोलूंगी। मंत्र नोट कीजिए। आसन बांधू वासन बांधू, बांधू अपनी काया, चारी खूंट धरती के बांधू, हनुमत तोर दुहाई। साधारण शब्दों का ये छोटा सा मंत्र अद्भुत प्रभाव वाला दिव्य मंत्र है। इसके जाप से गंभीर से गंभीर अनर्थ से भी रक्षा होती है। ये मंत्र सिर्फ दस हजार बार जाप करने से सिद्ध हो जाता है। एक मंगल से शुरू कर कर अगले मंगल तक जाप पूर्ण करें और जाप के बाद 108 आहुति घी और गुग्गल और चंदन के बुरादे से आम की लकड़ी या गोबर के उपलों पर दे। इस हवन की भस्म को भी संभाल कर रखें। बच्चों को नजर लगने पर, डर लगने पर, चौंकने पर, पेट दर्द होने पर, बहुत ज्यादा रोने पर, आपको किसी भी तरीके के डर या दर्द होने पर या फिर नेगेटिव एनर्जी के लक्षण दिखने पर भस्म का 21 बार अभिमंत्रित तिलक कर लेना है, आराम मिलेगा। लेकिन डॉक्टर का इलाज कराते रहें, साथ ही में ये उपाय कीजिए। अब इस मंत्र के कुछ और फायदे जान लीजिए जो आपको कल पूर्णिमा के दिन ही मिलेंगे। घर दुकान की तरक्की के लिए आपको क्या करना है, हनुमान जी के मंदिर के पास बरगद या पीपल के पेड़ की छोटी सी चार टहनियां ले लें और उसी मंदिर में हनुमान जी के सामने रखकर जो मंत्र मैंने बताया है उसकी 108 बार जाप करें और टहनियां घर ले आएं। अगले दिन फिर उन टहनियों को लेकर उसी मंदिर में जाएं, 108 बार मंत्र का जाप करें, फिर टहनियां वापस ले आएं। ऐसा 16 दिन तक करें। सत्रहवें दिन उन टहनियों को अपने घर या दुकान या ऑफिस के चारों दिशाओं में गाड़ दें। एक बार मैं फिर से टहनियों की अभिमंत्रित करने की आपको बता चुकी हूँ कि कैसे करना है। ये उपाय खुद करना है, किसी और से नहीं करवाना है। अब अगर खुद को किसी भी दुश्मन से आपको बचाना है, बचाना चाहते हैं तो जानिए क्या करना है।
हनुमान जी को लाल धागे से बनी फूलों की माला चढ़ाइए। फिर वही मंदिर में बैठकर जो मंत्र मैंने बताया है उसका बत्तीस माला का जाप करें। फिर उस माला को फूलों को सावधानी से निकालकर मंदिर की दहलीज पर रख दीजिए। माला से निकाला, दहलीज पर रखा। फिर इसको धागे को घर ले आए। रात में दस बजे के बाद धागे को सात बार मंत्र से बोलकर सात गांठ लगा लीजिए। फिर इस माला को हाथ या गले में पहन लीजिए। इससे आपका बचाव होता रहेगा, कोई दुश्मन आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। अगर घाटे को मुनाफे में बदलना चाहते हैं और नौकरी में प्रमोशन चाहते हैं तो आपको क्या करना है वो जानिए। एक नींबू, पांच साबुत सुपारियां, एक हल्दी की गांठ, काजल की डिबिया, सोलह साबुत काली मिर्च, पांच लौंग और रुमाल के आकार का लाल कपड़ा या मंदिर में आप ये जाकर बैठ जाएं। आप एक सौ आठ बार इस मंत्र का जाप करें। सामग्री को लाल कपड़े में बांध लें। इस पोटली को घर दुकान के मेन दरवाजे पर बांध दें या पास में रख दें। आपकी आमदनी में आपको ग्रोथ दिखने लग जाएगी। अब आप फिर सोच में पड़ गए होंगे, अरे ये पूर्णिमा की बात हो रही है, बीच में शादी कहाँ से आ गई? आप तो जानते हैं मैं कोई भी बात बेवजह नहीं करती। अक्सर आपने देखा होगा कि पूर्णिमा के दिन कुछ उपाय कर कर आपकी शादी हो सकती है। जी हाँ, अगर आपको नहीं पता तो जान लीजिए। हर कुंवारे और कुंवारी को कल कुछ अचूक उपाय करने होंगे। कौन से हैं वो उपाय, जान लीजिए। जो भी जरूरतमंद दिखे उसे कल पीले फल जैसे आम, केला आदि का दान करें। कल आपको नया पीला रुमाल अपने साथ में रखना है। जिसे भी शादी करनी है उसे रखना चाहिए। कल भगवान विष्णु के मंदिर में जाकर बेसन के लड्डू चढ़ाइए। लड्डू के साथ सहरे की कलगी भी चढ़ाइए। ये शीघ्र शादी का अचूक उपाय है। मैं जो उपाय बता रही हूँ वो लड़के और लड़की दोनों के लिए है और उन्हें ही करने हैं जिनकी शादी होनी है। कल केले के पेड़ की पूजा करें। केला आपको भोजन में केसर डालकर खाना है, केसर का तिलक लगाना है। कल जरूरतमंदों को पीले कपड़ों का दान भी करना है। जो भी आप कर सकते हैं कीजिए, महंगा ना सही लेकिन पहनने लायक अच्छा कपड़ा जरूर होना चाहिए। कल गुरु बृहस्पति के मंदिर में जाएं, उन्हें पीली मिठाई, फल, फूल, कपड़े अर्पण करें। कल एक किलो चने की दाल के साथ कोई भी छोटी सी ज्वेलरी का दान करें। अगर कर सकते हैं तो दान कीजिए, नहीं तो रहने दीजिए। सिर्फ चने की दाल दान कर दीजिएगा। लड़के की शादी नहीं हो रही है तो जरूरतमंदों को, और अगर लड़की की शादी नहीं हो रही है तो किसी जरूरतमंद लड़की को दान करना चाहिए।
अब जानते हैं आज का तीसरा महा उपाय। क्या प्यार में सफलता नहीं मिल रही है? किसी शुभ दिन सुबह नहाकर सफेद रंग के कपड़े पहने, मंदिर जाकर अपने ईष्ट देव को एक लाल गुलाब और साथ साथ जैस्मीन का इत्र ऑफर करें। लाल गुलाब और जैस्मीन का इत्र। फिर उनसे प्रार्थना करें, इत्र घर ले आएं। ग्यारह दिन इस इत्र को रोज सुबह थोड़ा सा लगाएं। जल्दी ही प्यार में सफलता की संभावनाएं बढ़ेंगी। पूर्णिमा पर लक्ष्मी जी का बहुत बड़ा महत्व है। आप धनवान बन सकते हैं। आपको कल लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना है। कल शुक्रवार भी है, इसीलिए कल का दिन तो बहुत विशेष है। कल आपको कौन से उपाय करने हैं वो जानिए। कल मोती शंख पर केसर से स्वास्तिक बनाइए। 108 अक्षत लेकर एक एक अक्षत महालक्ष्मी मंत्र बोलकर चढ़ाइए। फिर उस अक्षत को लाल कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी या कैश बॉक्स में रखिए। मंत्र है ओम श्रीम ओम ओम श्रीम ओम महालक्ष्मी नमः। चावल चंद्रमा का प्रतीक है और शंख माँ लक्ष्मी का स्वरूप। ये उपाय आप कल रात 9 बजे से लेकर आधी रात साढ़े बारह बजे तक कर सकते हैं। घर में लक्ष्मी के स्थायी निवास के लिए पूर्णिमा की शाम से लेकर सुबह तक अखंड दीप जलाएं। चंद्रलोक में माँ लक्ष्मी दीप रूप में विराजमान है। अखंड दीप की रोशनी से माँ लक्ष्मी खींची चली आएंगी। लक्ष्मी जी का एक और उपाय जानिए, ध्यान से सुनिएगा। आपको कल क्या करना है? छोटे नारियल की पूजा करके उसे पूजा स्थान पर स्थापित करना है। माँ लक्ष्मी अष्टकम पढ़ने से भी माँ लक्ष्मी गरीबों के जीवन में आ जाती हैं और गरीबी का नाश करती हैं। ये कल होना है। कल पूर्णिमा पर दक्षिणावर्ती शंख से माँ लक्ष्मी का अभिषेक करें और तो और धूप दीप फूल से पूजा करें। दक्षिणावर्ती शंख भी पूर्णिमा के दिन ही प्रकट हुआ था। श्री सूक्त का पाठ करने से भी आपको धन की प्राप्ति होती है। पूर्णिमा को लक्ष्मी सहस्त्रनाम, लक्ष्मी अष्टोत्र, नमावली, सिद्धि लक्ष्मी कवच, श्री सूक्त, लक्ष्मी सूक्त, महालक्ष्मी कवच, कनक धारा के पाठ से भी माँ लक्ष्मी की कृपा मिलती है। कल पूर्णिमा को आंवला की पूजा से भी लक्ष्मी जी का घर में प्रवेश होता है। चांदनी रात में रखे आंवले में शक्ति भी आ जाती है। कल महालक्ष्मी को खीर, छुआरे और साथ साथ मेवे की खीर का भोग लगाइएगा। गाय के दूध में महालक्ष्मी का वास है, इसीलिए उन्हें खीर प्रिय है। आज मैंने आपको हनुमान जी का एक मंत्र बताया। वैसे भी मैं आपको मंत्रों के बारे में बताती ही रहती हूँ, लेकिन मेरे कई दर्शकों ने पूछा है कि मंत्रों का जाप करने का समय क्या है, ध्यान रखना चाहिए और जाप कैसे करना चाहिए, तो समय और कैसे। आइए आपको इस सवाल का जवाब दे देते हैं। मंत्र का जाप करने में माला का बहुत महत्व होता है। किस मनोकामना के लिए कौन सी माला का प्रयोग करना है, ये जानना बहुत जरूरी होता है। साथ ही मंत्र जाप को लेकर कुछ नियम भी बनाए गए हैं, जिनका पालन करने पर ही मनचाहे फल की प्राप्ति होती है।
जिस माला से आप मंत्र का जाप कर रहे हैं उस जाप संख्या पूरी होने से पहले धारण ना करें। मंत्र का जाप जितनी ज्यादा संख्या में प्रण लिया जाए उसे जरूर पूरा करें और उससे पहले माला को पहने नहीं। माला को बहुत पवित्र माना जाता है, इसीलिए माला को पूजन स्थल में किसी साफ कपड़े में लपेट कर रखें। मंत्र जाप से पूर्व रोज माला को धूप, दीप और मिठाई अर्पित करें। कामनाओं की पूर्ति के लिए 108 मणियों की माला का प्रयोग करना चाहिए। इसके अलावा साधना के लिए 27 मणियों और कार्य सिद्धि के लिए चौवन मणियों की माला का प्रयोग करना चाहिए। अगर आप मनोकामना पूरी करना चाहते हैं तो मन की शांति के लिए जाप कर रहे हैं, अंगूठे से लगभग एक माला को चलाना शुरू कीजिए। आकर्षण या सौंदर्य पाने के लिए जाप कर रहे हैं तो अंगूठे या अनामिका उंगली से माला का जाप करें। अब एस्ट्रो स्पेशल का वक्त हो गया है। यहाँ जो मैं बताती हूँ वो आपको और कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि ये बात सीधा मुझसे जुड़ी हुई है। क्योंकि पूर्णिमा स्पेशल है तो पूर्णिमा पर आपको एक खास टिप दे देते हैं, बहुत फायदा होगा। पूर्णिमा पर आपका चंद्रमा बहुत अच्छे से स्ट्रांग हो सकता है। चंद्रमा यानी कि आपका मन, चंद्रमा यानी कि आपके इमोशन स्ट्रांग हो सकते हैं, आपका लिक्विड कैश की पोजीशन स्ट्रांग हो सकती है, आपके बच्चों की एजुकेशन स्ट्रांग हो सकती है। करना क्या है, दूध से बनी हुई कोई भी मीठी चीज बनाएं, जैसे खीर, क्योंकि खीर में चावल और दूध दोनों चंद्रमा के प्रतीक हैं। खीर बनाकर चांदी की कटोरी में छत पर रख दीजिए, चंद्रमा की रोशनी उस पर पड़े। उसके बाद सफेद कपड़े पहनकर आप भी चले जाइए और सफेद चीज खा लीजिए। इससे तिगुनी असर पर, तिगुनी स्पीड पर आपका चंद्रमा मजबूत होगा और जो जो इश्यूज मैंने आपको बताए ये सारे सॉल्व होंगे। और अगर हाँ, Saas से नहीं बनती है या मदर से नहीं बनती है तो इसी तरीके से खीर का भोग लगाएं, खुद भी खाएं और Saas को या माँ को भी खिलाएं। इससे उनके साथ भी रिश्ता मजबूत होगा। अब चौथा महा उपाय बताने का वक्त आ गया है। क्या दुकान या बिजनेस में सफलता नहीं मिल रही है आपको? किसी भी शुभ दिन घर में हवन करवाएं। फिर हवन की राख ठंडी होने पर थोड़ी सी राख एक सफेद रंग के कपड़े में बांध दें। इस सफेद कपड़े को अपने घर या ऑफिस में कहीं भी ऐसी जगह रखें जहां कोई देख ना सके। बिजनेस में धन लाभ होने लगेगा। फेसबुक पर दर्शक खुशबू बैरागी ने हमारे साथ अपनी समस्या शेयर की है और इलाज जो है ये सब पर लागू होगा। खुशबू परीक्षा में सफलता के उपाय जानना चाहती हैं। खुशबू कैसे पढ़ाई में कंसंट्रेट करें, इसके लिए आप ध्यान दें। जब हम किसी चीज को कंसंट्रेट करते हैं, देखते हैं, तो हमारी आंखें यूं हो जाती हैं, हम यूं करके कंसंट्रेट करते हैं और यूं आंखें होती हैं ईगल्स की। ईगल की नज़र जो है वो बहुत शार्प होती है और अपने गोल से हटती नहीं है, हर प्रॉब्लम को दूर कर देती है। तो अगर आप अपनी स्टडी टेबल के सामने ईगल का चित्र लगा देंगे तो आप भी परेशानियों से ऊपर उड़कर उनको देख पाएंगे और गोल्स को पा पाएंगे। इसलिए सोरिंग ईगल्स, उड़ती हुई चील की तस्वीर लगाएं।
Entertain तो आप होते ही हैं, लेकिन अपने कल को सुधारिए, उसे संवारिए, थोड़े अवेयर बनिए। अपने नाम के हिसाब से या अपनी राशि के हिसाब से इस टिप को फॉलो कीजिए और लक को अपने फेवर में कीजिए। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग, कल शाम को घर में कपूर जरूर जलाना है आपको और लक आपका साथ दे रहा है कल के दिन 69 परसेंट। वृषभ राशि के लोग, अपने इष्ट का नाम कल जरूर लें। किस्मत आपका साथ दे रही है 58 परसेंट। मिथुन राशि वाले लोग, जरूरतमंद लोगों को कल खाना जरूर खिलाइए। किस्मत साथ दे रहा है आपके 77 परसेंट। कर्क राशि के लोग, सोच समझकर खर्चा करना है आपको। लक आपका साथ दे रहा है 72 परसेंट। सिंह राशि के लोग, लियोज, लक्ष्मी जी की पूजा जरूर करें। लक आपका साथ दे रहा है 63 परसेंट। कन्या राशि के लोग, वर्गोस, हनुमान चालीसा का पाठ कल दिन भर करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 59 परसेंट। तुला राशि के लोग, मंदिर में सरसों के तेल का दान कल जरूर करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 71 परसेंट। वृश्चिक राशि वाले लोग तुलसी के दो पत्ते जरूर खाएं। किस्मत आपका साथ दे रही है 61 परसेंट। धनु राशि के लोग गणपति जी को दूर्वा चढ़ाइए। लक आपका साथ दे रहा है 55 परसेंट। मकर राशि के लोग अपने कान के पीछे कल काला टीका लगाइएगा। किस्मत साथ दे रही है आपका 72 परसेंट। कुंभ राशि के लोग एक्वेरियंस, नेगेटिव सोच से बचना है आपको कल और लक आपका कह रहा है साथ देगा 61 परसेंट। और मीन राशि के लोग चावल की खीर कल जरूर खाएं और गरीबों में बांटें। लक आपका साथ दे रहा है कल के दिन 68 परसेंट। अब आज का पांचवा और आखिरी महा उपाय क्या है ये आपको बता देती हूँ। क्या गर्मी की वजह से आपके बाल सूखे और बेजान हो गए हैं? एक चम्मच चाय की पत्ती एक कप पानी में उबाल लें, उसे छान लें, ठंडा होने दें। इस पानी में आधे नींबू का जूस मिला दीजिए। अब इसे अपने बालों में लगाइए। आधे घंटे बाद सर धो लीजिए। हफ्ते में ऐसा दो बार करिए, बालों में चमक आएगी, ड्राइनेस दूर होगी। कल शुक्रवार है और कल पूर्णिमा भी है, यानी कि कल तो लक्ष्मी जी का ही दिन है और पूर्णिमा होने की वजह से कल का दिन बहुत खास हो गया है। कल बात करेंगे आपके कल की। अभी चलती हूँ, बाय बाय, टेक केयर।